Kerala NEET counselling के लिए ऐसे स्टूडेंट जो Kerala से बिलोंग नहीं करते हैं, फी स्ट्रक्चर कम होने की वजह से mbbs में एडमिशन के लिए Kerala के स्टेट काउंसलिंग का फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है और स्टूडेंट्स हर साल अप्लाई करते हैं। लेकिन ये जो फॉर्म है ये नीट के एग्जामिनेशन के पहले आता है और काफी सारे स्टूडेंट्स ने इस नीट के पहले जो फॉर्म रिलीज हुआ था Kerala स्टेट काउंसलिंग का उसको फिल किया था। लेकिन नीट के एग्जामिनेशन के बाद हर साल ये फॉर्म रिलीज होता है, अभी तक इसको 2023 में रिलीज नहीं किया गया है। Kerala के बारे में Medica Wing के पास बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज आ रही है कि फॉर्म कब आएगा, फॉर्म का Application लाइव कब होगा, कब हम अप्लाई कर पाएंगे, ताकि वहां के जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें जो कि 6 से 8 लाख की फीस है, ट्यूशन फीस, उसमें उनका एडमिशन हो सके। बिना Application के Kerala के किसी भी मेडिकल कॉलेज में प्राइवेट की अगर हम बात करें, बिना Application के कोई भी एडमिशन नहीं होगा, इसीलिए फॉर्म भरना बहुत जरूरी है। लेकिन फॉर्म को अभी नीट के एग्जामिनेशन के बाद लाइव नहीं किया गया है। एक्सपेक्टेड है कि Kerala अथॉरिटी फॉर्म को लाइव करेगी, ऑफिशियल Notification नहीं है। कब फॉर्म आएगा और 2022 में मॉपअप राउंड की कट ऑफ क्या थी Kerala के किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की आउट ऑफ स्टेट स्टूडेंट्स के लिए, ये सारी डिटेल हम आपको इस छोटे से वीडियो में गाइस शेयर करने वाले हैं। Medica Wing की ओर से मैं हूं अमित, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने most favourite NEET informative channel में। गाइस बात कर रहे हैं Kerala के NEET Application Form की, यानी काउंसलिंग के फॉर्म की। अब नीट का एग्जामिनेशन तो हो गया, लेकिन नीट के एग्जामिनेशन के बाद भी जो मणिपुर का एग्जामिनेशन है नीट का, वो अभी तक नहीं हुआ है। 8,571 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका एग्जामिनेशन अभी मणिपुर का होना बाकी है। मणिपुर में जो रिसेंट वायलेंस हुआ था उसकी वजह से Exam को पोस्टपोन किया गया था। एनटीए की ओर से कोई भी क्लैरिफिकेशन अभी भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करने के लिए नहीं आया है। नीट का एग्जामिनेशन जब तक नहीं हो जाता है तब तक ही शायद Kerala की ओर से कोई Notification, जो Application है यानी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए जो नीट का स्टेट का Application Form है वो शायद ही आए जब तक कि मणिपुर का एग्जामिनेशन नहीं हो जाता। इसी वजह से शायद पेंडिंग है, लेकिन ऑफिशियल कोई भी Notification Kerala की ओर से नहीं है। जैसे ही आएगा Medica Wing की ओर से इसको अपलोड किया जाएगा। फिलहाल हम बात कर लेते हैं कि Kerala में राउंड 3 में यानी मॉपअप राउंड में किस रैंक और मार्क्स पर आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट का प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में 2022 में एडमिशन हुआ। Then guys here is the details. और यहाँ पर Jubilee Mission Medical College round 3 में out of state candidate other state quota लगता है उनका, और कैटेगरी जो है वहां पर एएम कैटेगरी होती है अदर स्टूडेंट्स के लिए, यानी जो Kerala स्टेट से बिलोंग नहीं करते हैं। 2022 में सबसे कम मार्क्स जो रिक्वायर्ड था वो था 443 और 443 पर मॉपअप राउंड यानी थर्ड राउंड में एडमिशन हुआ था अल अजहर मेडिकल कॉलेज में, जो कि Kerala में है, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, राइट। एएम कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं, ऐसे स्टूडेंट जो Kerala से बिलोंग नहीं करते आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट के लिए। दूसरे जो मार्क्स पर क्लोजिंग हुई थी 452 और ये कॉलेज था माउंट जियॉन मेडिकल कॉलेज।
456 पर डॉक्टर मुफेंस मेडिकल कॉलेज, 475 पर मॉपअप राउंड में PK Das institute medical college, Azeezia 500 पर क्लोज हुआ था। करुणा मेडिकल कॉलेज जो कि पलक्कड़ में है ये 503 मार्क्स पर क्लोज हुआ था। श्री नारायण इंस्टीट्यूट भी 503 पर, केएमसीटी मेडिकल कॉलेज 522 पर, त्रावनकोर मेडिकल कॉलेज 528 पर और doctor Somervell memorial CSI medical college जो कि काराकोनम में है ये क्लोज हुआ था 560 मार्क्स पर। राउंड वन और राउंड टू की क्या कट ऑफ थी, Medica Wing ने ऑलरेडी ही Kerala के जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उन पर आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट के लिए क्या मार्क्स रिक्वायर्ड थे वो पहले ही अपडेट कर चुका है। राउंड थ्री की जो कट ऑफ थी वो Medica Wing ने पहले अपडेट नहीं की थी, लेकिन इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि जो मिनिमम मार्क्स था 443 था। लेकिन अगर आप आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट हैं यानी Kerala से बाहर से बिलोंग करते हैं और आपके मार्क्स इस बार थोड़े से कम आ रहे हैं, then guys ये जो मॉपअप राउंड का कट ऑफ है इस पर बहुत ज्यादा रिलाई नहीं किया जा सकता, क्योंकि 2022 में ये जो कट ऑफ थी नंबर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर कट ऑफ वेरी करती है। इस बार क्योंकि NEET के एग्जामिनेशन के बाद जो फॉर्म आता है Kerala को फिल करने के लिए, Kerala, Kerala में प्राइवेट एडमिशन के लिए, वो अभी तक रिलीज नहीं हुआ है। जितना डिले होगा जाहिर सी बात है कि स्टूडेंट्स में इसके लिए अवेयरनेस बढ़ती जाएगी और ऐसे केस में नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा हो सकते हैं। सो मॉपअप राउंड में अगर सीट वैकेंट होके आती है तो कट ऑफ ऊपर जा सकता है। लेकिन सेकेंड राउंड की जो कट ऑफ थी, जो कि आप वीडियोस में Medica Wing ने पहले ही राउंड वन राउंड टू की कट ऑफ पहले से ही दे चुकी है, आप वीडियो सेक्शन में उसको देख सकते हैं। वहां पर जो कट ऑफ मेंशन है, अगर उतने मार्क्स आपके आ रहे हैं NEET के एग्जामिनेशन में, then Kerala में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए आप सेफ रहेंगे। मॉपअप राउंड रिस्की होता है हमेशा से, क्योंकि सीट कितनी वैकेंट है, कितनी नहीं आ रही है मॉपअप राउंड में, और नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने अप्लाई करेंगे उसके ऊपर ये वेरी करेगा, राइट। सो Application फॉर्म की अगर हम बात करें, कोई भी ऑफिशियल अपडेट अभी तक Kerala की ओर से नहीं है। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर ये रिलीज कर दी जाएगी Medica Wing की ओर से, आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए हम लोग इसको चैनल पर अपलोड जरूर करेंगे। साथ ही साथ इसको जो Telegram Channel है वहां पर भी अपलोड करेंगे। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हैं, आप हमें जो नंबर शो हो रहा है वीडियो के स्क्रीन पर, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट के वीडियोस में कर्नाटका के जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट्स के लिए क्या रहेगी फीस स्ट्रक्चर और कैसे होगा एडमिशन, उसके बारे में बताएंगे कंप्लीट डिटेल। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। Thank you for watching Medica Wing. Thanks.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Medica Wing को और करें अपने NEET counseling का सपना साकार। Download the app now.